पासी समाज और बीजेपी के सबसे शक्तिशाली और ताकतवर नेता के रूप में जाने जाने वाले Kamlesh Paswan जी, जो कि मौजूदा समय में गोरखपुर से सांसद हैं। आखिर क्यों Kamlesh Paswan जी के पिता की हत्या कर दी गई? आखिर उनके पिता के हत्यारों का मकसद क्या था? क्यों उनके पिता को जान से मार दिया गया? और कौन था वो आरोपी जिसने Kamlesh Paswan जी के पिता की हत्या की? जानेंगे सब कुछ इस वीडियो में, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, अगर आप भी अपने समाज के प्रति जागरूक हैं और समाज से रिलेटेड वीडियोस को देखना चाहते हैं, पासी समाज से जुड़ी घटनाओं के बारे में जानना चाहते हैं, तो अभी समाज के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन आता है उसको ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि पासी समाज की आने वाली कोई भी वीडियो आप देख पाओ सबसे पहले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Kamlesh Paswan जी के स्वर्गीय पिता श्री Om Prakash Paswan पूर्वांचल के आस बनकर उभरे, जिन्हें गरीब अपना मसीहा मानते थे। वे दबे कुचले और अपेक्षित वर्ग में इनकी खासी लोकप्रियता थी, जो कि इनको अन्य जनप्रतिनिधि से अलग बनाती थी। वो एक समाज सुधारक थे और समाज में फैली व्याप्त बुराइयों को खत्म करने का उन्होंने भरपूर प्रयास किया। वो एक तेज तर्रार स्वभाव के साथ क्षेत्र के पिछड़ेपन को दूर कर अत्यधिक विकास व संसाधन समाज के सभी वर्ग तक मुहैया कराने का जुनून उनमें था। उन्होंने अपना पूरा जीवन अपने क्षेत्र की जनता को समर्पित कर दिया और उनके दुखों और कठिनाइयों को दूर करने में लग गए, जिस वजह से उनको अपनी क्षेत्र की जनता का भरपूर समर्थन मिला। वो अपने गांव में सबसे लोकप्रिय माने जाते थे और गांव के सभी घरों के कार्यक्रम में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते थे और उस काम को अपनी जिम्मेदारी समझकर पूरा करते थे। लंबे कद काठी के स्वर्गीय Om Prakash Paswan उत्तर प्रदेश पुलिस की सीधी भर्ती में चयनित हुए और लगभग दो वर्ष तक उत्तर प्रदेश पुलिस में अपनी सेवा देने के बाद उन्होंने अपने समाज के दुखों और परेशानियों को देखते हुए पुलिस की नौकरी से त्यागपत्र दे दिया। जनसेवा व कल्याण के कार्यों में लग गए, जिस वजह से वो अपने अगल-बगल के गांव में भी काफी लोकप्रिय हो गए। अपनी ईमानदारी और अपने अच्छे स्वभाव के कारण वर्ष उन्नीस सौ तिरासी के ग्राम पंचायत में उनको ग्रामीण जनों ने अपना प्रधान चुना और इनको गोरखपुर के सबसे युवा ग्राम प्रधान चुने जाने का गौरव प्राप्त हुआ। इनके संघर्ष का ही नतीजा था कि इनके ज़्यादातर विरोधी आलोचक भी इनके प्रशंसक बन गए। इन्होंने अपने कामों की वजह से लोकप्रियता पाई, जिस वजह से प्रधानों ने मिलकर अपने प्रधान संघ का इनको अध्यक्ष चुना। प्रधान संघ का अध्यक्ष चुनते हुए आगे ब्लॉक प्रमुख चुना। ये जनता का प्यार ही था जिसने इनको विधानसभा में पहुंचा दिया। इनका राजनीति में सक्रिय होने का सिर्फ एक ही मकसद था कि वह अपने विधानसभा क्षेत्र के पिछड़ेपन को दूर कर विकास की गंगा बहाने का काम करना चाहते थे।
जो कि इन्होंने ऐसा करके दिखाया और दबे कुचले वर्ग का सहारा बनकर उभरे। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे के विधानसभा चुनाव में निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में रिकॉर्ड मतों से ये पुनः विजयी हुए। इनकी जनसेवा जातिगत व दलगत भावनाओं से परे रहती थी। इसका नतीजा यह था कि उत्तर प्रदेश के इकलौते दलित विधायक सामान्य सीट से चुने जाते रहे। इनकी ताकत सिर्फ और सिर्फ भारी भरकम जन समर्थन और जनता का प्यार था। वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे के विधानसभा चुनाव में ऐतिहासिक जीत हासिल कर विधानसभा में लगातार ये तीसरी बार जीत हासिल की। जनता में इन्हें देखने की ऐसी ललक थी मानो भगवान साक्षात धरती पर उतर आए हों। इनके हर चुनावी सभाओं में भारी भरकम भीड़ देखने को मिलती थी, जो इनकी एक झलक पाने को बेकरार रहती थी। परंतु कुछ ऐसे समाज के लोग ताकतवर और विरोधियों को इनकी लोकप्रियता व कार्यशैली रास नहीं आई और वो सब साठगांठ करके षड्यंत्र करके चुनावी सभा में 25 मार्च उन्नीस सौ छियानवे को बमों से हमला करके उनकी हत्या कर दी गई, जिसमें लगभग 14 लोग मारे गए थे। और उन धूर्त प्रवृत्ति के लोगों ने इस विकास पुरुष और गरीबों के मसीहा माने जाने वाले कि Om Prakash पासवान जी की हत्या कर दी और गरीबों से उनके मसीहा को छीन लिया। इस घटना से विशेष रूप से गरीब, दलित, दबे कुचले और छोटे वर्गों के लोगों को झकझोर कर रख दिया। कोई विश्वास करने को तैयार नहीं था कि उनका मसीहा आज उनके बीच में नहीं रहा। उन्होंने अपना पूरा जीवन गरीब, दलितों और पूरी जनता के नाम कर दिया था। उन्होंने अपने जीते जी अपनी क्षेत्र की जनता का विकास नहीं रुकने दिया। कमलेश पासवान जी के पिता स्वर्गीय Om Prakash पासवान जी की हत्या का आरोप माफिया राकेश यादव पर लगा। इस जघन्य अपराध के लिए उस माफिया को क्या सजा मिलनी चाहिए, मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ये एक ऐसा अपराधी था जिसने पासी समाज के इतने गद्दावर नेता, जनता के मसीहा कहे जाने वाले, जिन्हें जनता अपना भगवान मानती थी, उनका भगवान को उनसे छीन लिया। इनकी मृत्यु के पश्चात श्री कमलेश पासवान जी ने अपने पिता की राह पर चलते हुए अपने क्षेत्र की जनता के दुखों को सुना और उसका निवारण किया, जिसका परिणाम उनको हर चुनाव में जनता उनको विजयी बनाकर फिर से उनको अपनी सेवा का मौका देती है। तो दोस्तों, ये थी पासी समाज की एक बहुत ही शक्तिशाली गद्दावर नेता की कहानी, जिसे षड्यंत्र करके पीठ पीछे वार करके उनको मार दिया गया, क्योंकि वो भी जानते थे कि सीने पर वार करके इनको खत्म नहीं किया जा सकता। इतने शक्तिशाली ताकतवर नेता थे ये कि किसी की हिम्मत नहीं थी कि इनको सामने से वार करके इनको खत्म करते। दोस्तों, इस पर आपकी क्या राय है, ऐसे लोगों के खिलाफ क्या कार्रवाई होनी चाहिए, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों, अगर आप भी पासी समाज की इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन आता है उसको ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि पासी समाज की आने वाली कोई भी वीडियो आप देख पाओ सबसे पहले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।